ये थोड़ा डरावना वीडियो हो सकता है, लेकिन आपके बिस्तर के गद्दे पर कीटाणु जीवित रहते हैं। यह आज का विषय है। मैं आपकी जागरूकता बढ़ाना चाहता हूं क्योंकि बहुत सारे लोगों को अंदाजा ही नहीं है कि उनके गद्दों में क्या छिपा है, जहां वे अपनी जिंदगी का एक तिहाई समय सोते हुए गुजारते हैं। चलिए सबसे पहले धूल के कीट की बात करते हैं। ये बहुत छोटे सूक्ष्मजीव होते हैं जो आपके गद्दों में पनपते हैं, ये आपके तकिए में पनपते हैं। आपके गद्दे में इनकी संख्या एक समय पर एक करोड़ हो सकती है और ये आपको काटते नहीं हैं। ये बस आपकी त्वचा की मृत कोशिकाओं पर जीवित रहते हैं और एक औसत इंसान रोजाना 10 लाख से ज्यादा मृत कोशिकाएं बिस्तर पर बिखेरता है और इन कीटों के पास पर्याप्त भोजन होता है। नर कीट 10 से 19 दिनों तक जीता है, लेकिन मादा कीट लगभग 70 दिनों तक जीवित रहती है और 100 से ज्यादा अंडे देती है और यह नमी पर निर्भर करता है। इसलिए यदि आपका बाथरूम आपके बेडरूम से जुड़ा है, आप स्नान करते हैं और दरवाज़ा खुला छोड़ देते हैं तो कमरे में नमी पैदा हो जाती है या गर्मी का समय है और आप खिड़की खुली छोड़ देते हैं, मौसम में बहुत नमी है तो उसके कारण धूल के कीट पनप सकते हैं। इसलिए यह अच्छा रहेगा कि आप इन स्थितियों को सीमित रखें और आप एक डिह्यूमिडिफायर भी खरीद सकते हैं, लेकिन धूल के कीटों के लिए आप ही भोजन हैं और बड़ी समस्या है एलर्जीज। लोगों को आसानी से एलर्जी हो जाती है, लोग उठते हैं और उनकी नाक बंद होती है, आंखें लाल हो जाती हैं, छींक आ सकती है, लेकिन चिंता न करें, मैं अंत में इससे निपटने की जानकारी दूंगा। दो बिस्तर पर खटमल हो सकते हैं। ध्यान दें कि खटमल आपको न काटें क्योंकि ये आपको जरूर काटेंगे। खटमल का आकार सेब के बीज के बराबर होता है और ये उड़ नहीं सकते, लेकिन ये तेजी से फर्श और छत पर दौड़ सकते हैं। ये तेजी से भागने वाले कीड़े होते हैं। एक अध्ययन में पाया गया कि बिस्तर के गद्दे में 2000 तक खटमल मौजूद हो सकते हैं। इसलिए बहुत सारे खटमल आपके बिस्तर में हो सकते हैं और सोते समय ये आपको काटते हैं और इनमें छोटी नली होती है जिसे ये आपकी त्वचा पर तीन से दस मिनट तक चुभा कर रखते हैं और आपका खून पीकर जीवित रहते हैं। जब आप उठते हैं और आपकी त्वचा पर उभरा हुआ लाल निशान दिखता है तो खटमल उसका कारण हो सकता है। चलिए अब दूसरे विषय पर चलते हैं जो है फंगस और बैक्टीरिया, लेकिन मैं आपसे पहले ही माफी मांगना चाहता हूं, आपको ये सुनकर थोड़ा अजीब लगने वाला है। एक औसत वयस्क इंसान हर साल लगभग अट्ठानवे लीटर पसीना बिस्तर पर छोड़ता है। शरीर से निकलने वाले पसीने की यह एक बहुत बड़ी मात्रा है और इससे दुर्भाग्यवश फंगस और बैक्टीरिया के पनपने का वातावरण तैयार हो जाता है।
सात साल पुराने गद्दे पर एक लैब टेस्ट किया गया। उसमें पता चला कि गद्दे के हर एक इंच में बैक्टीरिया की डेढ़ करोड़ कॉलोनियां मौजूद थीं। आपके गद्दों में सूक्ष्मजीवों की यह संख्या बहुत ज्यादा है और इससे आप प्रभावित हो सकते हैं। उठने पर आपकी नाक बंद होती है, आप छींकते हैं, आंखें लाल हो जाती हैं, उनमें खुजली होती है। चार, जानवरों की त्वचा टूटकर गिरती है। पचास प्रतिशत से ज्यादा लोग अपने पालतू जानवर को अपने बिस्तर पर सुलाते हैं और पालतू जानवर कई तरह की चीजें बिस्तर पर लेकर आते हैं। ये जानवर पिस्सू और परजीवियों के आम स्रोत हैं। आपको ध्यान देना चाहिए कि आपके पालतू जानवर आपके बिस्तर पर न सोए, आप उन्हें फर्श पर या दूसरे कमरे में सुला सकते हैं। पांच, रसायनों की बात करते हैं। गद्दे पर सोते समय जब आपका शरीर गर्म होता है तब कुछ रसायन शरीर से बाहर निकलते हैं, उन्हें उड़नशील ऑर्गेनिक रसायन कहते हैं। अधिक मात्रा में फॉर्मल्डिहाइड और कई अन्य रसायन शरीर से बाहर निकलते हैं और कई नए रसायन नए गद्दे में भी मौजूद होते हैं। आप इसका क्या कर सकते हैं? सबसे पहले आपको अपनी बेडशीट को बहुत ज्यादा गर्म पानी से नियमित तौर पर धोना चाहिए। आप उसमें बेकिंग सोडा भी मिला सकते हैं क्योंकि बेकिंग सोडा से सूक्ष्मजीव मर जाएंगे। जितना हो सके आपको कमरे की नमी को कम रखना चाहिए। बाथरूम का दरवाजा बंद रखें, बाहर गर्मी है तो खिड़कियां बंद रखें या कमरे में डीह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें। यदि आपको इनमें से कुछ समस्याएं हैं तो पालतू जानवरों से दूर रहें। एक अच्छा एयर प्यूरीफायर खरीदें क्योंकि यदि गद्दे से कुछ रसायन निकलते हैं या आपको एलर्जी है तो उससे आपको मदद मिल सकती है। बेडशीट की धुलाई के लिए आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं। छह, नियमित तौर पर अपने गद्दे को वैक्यूम क्लीनर से साफ करें क्योंकि उसमें चीजें जम जाती हैं और आपको सूक्ष्मजीवों की आबादी को कम रखना है। अगर आपको यह वीडियो देखकर अजीब लगा तो मैं उसके लिए माफी चाहता हूं। अब आपको अगला वीडियो देखना चाहिए जिसमें बताया गया है कि अच्छी नींद के लिए आप कैसे अपने कमरे में पौधे रखकर कमरे की ऑक्सीजन बढ़ा सकते हैं। वह वीडियो आप यहाँ देख सकते हैं।